Hello and welcome to Military Mantra. तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं INS Khanderi के बारे में। तो ये जो सबमरीन है इसे रिसेंटली पिछले महीने जो है सितंबर में Indian navy में कमीशन किया गया था। तो INS Khanderi के बारे में बेसिक डिटेल्स हम जानेंगे, कौन से प्रोजेक्ट के अंदर इसे बनाया गया है, Project 75 Project 75I से कितना डिफरेंट है और किस तरीके से ये सबमरीन जो है इंडिया को Blue Water Navy बनाने में काफी ज्यादा हेल्प करता है, उसके बारे में हम जानेंगे इस वीडियो में। उसके अलावा फ्यूचर में और कौन कौन सी नई टेक्नोलॉजीज है जो एडअप की जाएगी अलग प्रोजेक्ट में, तो उसको भी हम डिटेल में जानेंगे इस आर्टिकल में। अब सबसे पहले कंटेक्स्ट की बात करते हैं कि पिछले महीने जो है INS Khanderi को कमीशन किया गया था। उस टाइम पे यहाँ पे डिफेंस मिनिस्टर जो अभी हैं राजनाथ सिंह जी, तो वो भी यहाँ पे थे जब यहाँ पे कमीशनिंग हो रही थी। उसके अलावा अगर हम बात करते हैं यहाँ पे अगर आप फोटो में भी देखेंगे कि जो INS Khanderi है इसका जो टर्म है ये बेसिकली जो वर्ड है ये एक फिश से लिया गया है जिसका नाम है स्वॉर्ड टूथ फिश, जिसको आप फोटो में देख सकते हैं। तो बेसिकली इस फिश की क्वालिटी ये है कि ये जो है हंटिंग करता है काफी ज्यादा नीचे बॉटम लेवल ऑफ ओशन जो है वहां पे जाके वाइल्ड स्विमिंग ही जो है ये हंट कर सकता है। तो इस कैपेबिलिटी से यहाँ पे जो है इंस्पिरेशन लेके जो है ये स्वॉर्ड टूथ फिश को इंस्पिरेशन रख के खंदेरी नाम रखा गया है इस सबमरीन का। उसके अलावा अगर हम बात करते हैं छत्रपति शिवाजी महाराज का एक आइलैंड फोर्ट है, उसका नाम भी खंदेरी है, तो उसी के नाम पे जो है ये सबमरीन का नाम रखा गया है। और यहाँ पे आप उसे फोटो में भी देख सकते हैं। अब बात करते हैं कि जब यहाँ पे INS Khanderi को कमीशन किया गया था यहाँ पे, तो उसी के साथ साथ और भी काफी सारी चीजें कमीशन हुई थी, जैसे कि यहाँ पे P-17 Shivalik class frigate Nilgiri जो है उसे भी यहाँ पे कमीशन किया गया था, और उसी के साथ साथ यहाँ पे एयरक्राफ्ट कैरियर ड्राई डॉक जो है उसे भी यहाँ पे कमीशन किया गया था। तो इन तीन चीजों के साथ जो है Indian navy काफी ज्यादा पावरफुल इस वक्त हो गया है। अब अगर हम INS Khanderi की बात करते हैं तो इसे जो है Project 75 के अंदर इसे जो है बनाया गया है। इससे पहले 2017 में एक और सबमरीन कमीशन हुआ था जिसका नाम है INS kalvari. अब यहाँ पे Project 75 की हम बात करेंगे तो इसके अंतर्गत जो है यहाँ पे 6 स्कॉर्पियन सबमरीन्स को बनाया जाएगा with assistance of and technology transfer of DCNS, जो कि कंपनी है फ्रांस की। तो इनकी मदद से जो हम यहाँ पे 6 स्कॉर्पियन सबमरीन्स को बनाने वाले हैं। ये वही स्कॉर्पियन सबमरीन्स है जिसके बारे में आपने 2-3 सालों पहले एक न्यूज़ सुनी होगी कि इसके बारे में जो क्रिटिकल डिजाइन है वो ऑस्ट्रेलिया में कहीं पे लीक हो गया है, तो उसी सबमरीन्स के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। उसके अलावा अगर हम बात करते हैं फर्स्ट जो इस सीरीज में था वो INS kalvari था, जो हमने भी वाले वीडियोस में डिस्कस किया हुआ है। सेकेंड INS Khanderi है और उसी तरीके से और 4 यहाँ पे आने वाले हैं। उनके नाम भी आप देख सकते हैं कि INS kalvari को लॉन्च किया गया था 2015 में, लेकिन कमीशन हुआ 17 में। उसी तरीके से जो सबमरीन हम अभी डिस्कस कर रहे हैं वो है बेसिकली INS Khanderi. इसे लॉन्च तो 2017 में किया गया था, लेकिन कमीशन ये रिसेंटली हुआ है 28 सितंबर 2019 में। उसके अलावा अगर हम बात करते हैं आईएनएस करांज की, आईएनएस वेला की, तो ये लॉन्च हो गए हैं, ये अभी सी ट्रायल्स के अंदर है और एक्सपेक्टेड कमीशन डेट भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके अलावा आईएनएस वागीर है और आईएनएस वक्शीर है। ये अगले कुछ लाइन ऑफ सबमरीन्स है जिन्हें यहाँ पे इंडक्ट किया जाएगा Indian navy में।
अब यहाँ पे INS Khanderi के बारे में कुछ स्पेसिफिक चीजें आप समझ सकते हैं। लॉन्च 2017 में हुआ था, लेकिन सी ट्रायल काफ़ी ज़्यादा हुआ था क्योंकि इसमें काफ़ी सारे डिफेक्ट्स देखने को मिले थे, उसे टेस्ट करना था, चेंजेस करने थे, तो उस वजह से काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया। तो अब जाके जो है ये लॉन्च हुआ है। इससे पहले भी हमारे पास एक सबमरीन था जिसका नाम जो है INS Khanderi था, जिसने काफ़ी सारे जो वॉर्स है उसमें यहाँ पे पार्टिसिपेट किया था। अब यहाँ पे जो नई सबमरीन आई है उसकी स्टेल्थ कैपेबिलिटी, सर्वेलेंस करने की कैपेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा मानी गई है। अब बात करते हैं कि इस टाइम पे INS Khanderi किस तरीके से एक पिवोटल रोल प्ले कर सकता है, क्योंकि हम जानते हैं कि हमारे आसपास काफ़ी सारी कंट्रीज है जो सुप्रीम बनती जा रही है नेवी में। कुछ एग्जांपल आप देख सकते हैं चाइना का, जापान का और रशिया का, और अमेरिका ऑफकोर्स नेवी के मायने में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है। तो इन सब के साथ कैचअप करने के लिए जो है INS Khanderi एक काफ़ी अच्छा डेवलपमेंट है। अगर आप बात करेंगे इवन पाकिस्तान की, तो वो खुद तो सबमरीन नहीं बना रहे, लेकिन चाइनीज से जो है काफ़ी सारे सबमरीन्स को अक्वायर कर रहे हैं, जैसे कि अगोस्ता क्लास सबमरीन जो काफ़ी न्यूज़ में था रिसेंटली, जो पाकिस्तान ने अक्वायर किया था। तो उसी तरीके से आपको ये समझ में आ गया होगा कि नेवी इस वक्त फोकस कर रहा है कि किस तरीके से सबमरीन बिल्डिंग को जो प्लान है उसे और ज़्यादा एक्सपीडिट किया जा सके, क्योंकि अगर आप कंपेयर करेंगे चाइना के साथ, चाइना हर 6 महीने में एक सबमरीन को यहाँ पे रिलीज करने की कैपेबिलिटी रखता है, जबकि हम जो है 6 साल लगा रहे हैं। तो वो जो पूरा प्लानिंग है और जो हमारा लीड टाइम है उसे रिड्यूस करना जो है Indian navy के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लेकिन इसी के साथ आप जानते हैं कि जब हम इंडिजनाइजेशन की बात कर रहे हैं, Indian navy जो है बाकी फोर्सेस से काफ़ी अच्छा है, क्योंकि हमने काफ़ी सारी चीज़ें इंडिजनाइज करना शुरू कर दिया है। अब यहाँ पे आप जानते हैं कि अगर इंडिया को ऑब्वियसली ब्लू वाटर नेवी बने रहना है तो हमारी जो यहाँ पे इन्वेंट्री में शिप्स होंगी, फ्रिगेट्स होंगी, वो ऑब्वियसली काफ़ी ज़्यादा होनी चाहिए, ताकि हम जो है डीप वाटर में जाके भी अगर हमें कोई ऑपरेशन या मिशन कंप्लीट करना है तो वो हम काफ़ी आसानी से कर सके। और ये तभी हम कर पाएंगे जब हमारे पास इंडिजिनस कैपेबिलिटी होगी कि हम अपने इन हाउस में जो है सबमरीन्स बना सके। अब एक सवाल उठता है कि बार बार हम बात करते हैं कि ब्लू वाटर नेवी की, तो इसका मतलब क्या होता है? तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं डिफेंस सिक्योरिटी सर्विस के ऑफ यूएस के जो डेफिनेशन है उसके हिसाब से ये है कि अगर आप अपनी जो मैरीटाइम फोर्स है उनके साथ जो है ऑपरेशन कर सकते हैं deep waters of the oceans में, तब जो है आपको ब्लू वाटर नेवी कहा जा सकता है। ऑब्वियसली हमने काफ़ी सारे ऐसे एक्टिविटीज और मिशन किए हुए हैं, तो इसी वजह से इंडिया भी जो है ब्लू वाटर नेवी का पार्ट बन जाता है। अब यहाँ पे बात करते हैं कि किस तरीके से एक कंट्री जो है ब्लू वाटर नेवी के पार्ट बन सकता है। कुछ चीज़ें जो आप यहाँ करते हैं तो अगर यहाँ तो आपको जो है इस कैटेगरी में रखा जा सकता है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर आपकी लॉजिस्टिक रीच काफ़ी अच्छी है when it's comes to कितनी शिप्स और फ्रिगेट्स है और एयरक्राफ्ट कैरियर, उसी के साथ साथ अगर आप ये कैपेबिलिटीज रखते हैं जैसे कि यहाँ पे transfer of fuel, ammunition under water, उसके साथ साथ यहाँ पे अगर मान लीजिए कि आप रिप्लेनिश कर सकते हैं अपनी शिप को काफ़ी तेजी से, तो ऑब्वियसली बात है तब आपको जो है ब्लू वाटर जो यहाँ पे उस टर्म के अंदर रखा जा सकता है। अब उसमें भी काफ़ी सारी क्लासिफिकेशन है, आप देख सकते हैं ग्लोबल रीच पावर प्रोजेक्शन होता है, लिमिटेड है, मल्टी है और रीजनल पावर प्रोजेक्शन। ये जो पावर प्रोजेक्शन है ये डिपेंड करता है कि आपके पास कितने यहाँ पे जो है इन्वेंट्री में शिप्स, फ्रिगेट्स, कॉर्वेट्स और यहाँ पे एयरक्राफ्ट कैरियर है, उसी के हिसाब से आप पावर का प्रोजेक्ट कर सकते हैं।
यहाँ पे पहला जो ग्लोबल रीच है, इसका मतलब ये कि आपके पास उतने सारे जो है शिप्स एग्जिस्ट करती है। इसका एग्जांपल है बेसिकली यूएसए, जो अपनी कैपेबिलिटी जो है अलग अलग जगहों पे दिखा सकते हैं। रिसेंटली आपने देखा होगा कि ईरान और यूएस के बीच में जब टसल हुई थी तो यहाँ पे उन्होंने एयरक्राफ्ट कैरियर भेज दिया था यहाँ पे, तो कहीं ना कहीं आपको समझ में आएगा कि ग्लोबल प्रोजेक्शन रखता है यूएसए। उसी तरीके से कुछ कंट्रीज के पास लिमिटेड ग्लोबल रीच होता है पावर प्रोजेक्शन का, जैसे कि यूके और फ्रांस, जो कि जहाँ रहते हैं उसी के आसपास यहाँ पे डेवलपमेंट और प्रोजेक्शन कर सकते हैं। इंडिया और इटाली का एग्जाम्पल लेंगे तो मल्टी रीजनल पावर प्रोजेक्शन में बिलीव करते हैं, जो एडजेसेंट रीजन्स होते हैं वहीं पे फोकस करते हैं। उसके अलावा रीजनल पावर प्रोजेक्शन जैसे कि चाइना और जापान, जो बियॉन्ड एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है वहां पे भी जो है पावर प्रोजेक्शन कर सकते हैं। तो इन चार बकेट्स में जो है आप इसे क्लासीफाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं क्या Indian navy blue water navy है, तो हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ है कि हाँ है, क्योंकि हमारे पास जो है भले ही लिमिटेड कैपेबिलिटी है लेकिन उनके साथ भी जो है हम यहाँ पे ब्लू वाटर नेवी में गिने जा सकते हैं। बेसिकली जो ब्लू वाटर नेवी के अंदर जितनी भी कंट्रीज है उसमें जो हमने जस्ट बिगिन किया है ऐसा कह सकते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास एक यहाँ पे एयरक्राफ्ट कैरियर है, उसी के साथ साथ हम यहाँ पे और भी नए नए एयरक्राफ्ट कैरियर डेवलप कर रहे हैं, जिसकी आप जानते हैं आईएनएस विक्रांत है, आईएनएस विशाल, ये सारी चीज़ें हम डेवलप कर रहे हैं। उसके अलावा हमारे पास न्यूक्लियर सबमरीन्स एग्जिस्ट करती है, वॉरशिप है, हम शिप्स को रिप्लेनिश कर सकते हैं। और उसी के साथ साथ जो है हमारे पास ओवरसी यहाँ पे बेसिस भी है, जिसकी मेडागास्कर, सेशल्स में। अब यहाँ पे बात करते हैं इसके अलावा कौन कौन से यहाँ पे हिंट्स है जो बताता है कि इंडिया जो है एक ब्लू वाटर नेवी है और ये जो नया INS Khanderi आया है वो उसे और ज्यादा स्ट्रेंथन करने वाला है। तो पावर प्रोजेक्शन किसी भी नेवी के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। फ्रेंडली रिलेशन बनाना, बायलैटरल एक्सरसाइज करना, ये सब जो है इसका पार्ट बन जाता है। इंडिया ने भी जो यहाँ पे 2007 का जो मैरीटाइम कैपेबिलिटी पर्सपेक्टिव प्लान रखा था उसमें भी क्लियरली बताया था कि हमारी इंटेंशन है कि हम जो है अपनी नेवी को ब्लू वाटर नेवी और कैपेबिलिटीज डेवलप करना चाहते हैं। उसके अलावा अगर हम बात करते हैं, काफ़ी सारी चीज़ें करते हैं, हम एक्सपीडिशन करते हैं पर्शियन गल्फ में, हॉर्न ऑफ अफ्रीका के पास, स्ट्रेट ऑफ मलाका के पास, अगर यहाँ पे ट्रांजिट ट्रांसपोर्टेशन में प्रोटेक्शन करवाना, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे कंडक्ट करते हैं। उसके अलावा जहाँ पे पायरेसी काफ़ी ज़्यादा होती है वहाँ पे एंटी पायरेसी ऑपरेशंस करते हैं और जो फ्रेंडली नेवीज हैं उनके साथ जो है बायलैटरल एक्सरसाइजेज भी करते हैं। तो कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें जो है एडअप करती है to make India a blue water navy. और उसके साथ साथ आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास सपोर्ट है, यहाँ पे अलग अलग जगहों पे कंट्रीज में हमने यहाँ पे स्टेशंस भी बनाए हुए हैं। अब बात करते हैं ब्लू वाटर नेवी, तो हमने समझ लिया, हम ये भी समझ गया कि इंडिया इसका पार्ट है, लेकिन उसके अलावा भी बहुत सारे टर्म्स होते हैं यहाँ पे। तो सबसे पहला टर्म हम समझेंगे ब्राउन वाटर नेवी का। तो ये बेसिकली इसका मतलब होता है रिवराइन वारफेयर। तो मतलब यहाँ पे जो रिवर्स होती हैं विद इन कंट्री, तो उसके अंदर भी क्या आपकी नेवीज वर्क करती हैं, क्या केपेबल है, तो ये डिफाइन करती है कि क्या आप सच में एक ब्राउन वाटर नेवी है या नहीं है। तो यहाँ पे जब यूएस में अमेरिकन सिविल वॉर चल रहा था उस टाइम पे जो ये कैपेबिलिटी काफी ज्यादा डेवलप हुई थी, ये टर्म भी जो है यहाँ पे यूएस में ही डेवलप हुआ है। तो बहुत कम ऐसी कंट्रीज है जो बेसिकली जो है ब्राउन वाटर नेवी के अंदर गिनी जाती है।
इवन यहाँ पे वियतनाम में जो एक फोटो देख सकते हैं, यहाँ पे जो है ब्राउन वाटर नेवी की कैपेबिलिटीज यहाँ पे दिखाई गई है। उसके अलावा एक और टर्म होता है जिसे कहते हैं green water navy. This is somewhere between blue और ब्राउन के बीच में, मतलब जो इनके बीच में जो सेक्शन होता है या फिर दोनों जगह पे जो वर्क कर सकता है, तो उसे जो है बेसिकली ग्रीन वाटर नेवी में गिना जाता है। काफी नया टर्म है यहाँ पे नेवल फोर्सेस के रिस्पेक्ट में। तो ये जो है बेसिकली जितने भी लिटोरल जोन्स है, लिटोरल का मतलब जो नियर शोर है ना, उन जगहों पे जो काम कर सकते हैं काफी अच्छे से, उन्हें जो है ग्रीन वाटर नेवी में गिना जाता है। तो this is somewhere between blue and brown. अब यहाँ पे आप लिटोरल जोन का भी मतलब समझ सकते हैं कि नियर the शोर जो है इस पूरे एरिया को लिटोरल जोन कहा जाता है। इसको भी बहुत सारे सेक्शन में डिवाइड किया जा सकता है, जिसकी आप देख सकते हैं near shore, off shore, beach, coastal area. तो इस तरीके से जो है पूरे लिटोरल जोन को भी डिवाइड किया जा सकता है। अब बात करते हैं वापस INS Khanderi पे आके। INS Khanderi आपको पता है कि 2 साल पहले लॉन्च हुआ था, अब जाके कमीशन हुआ है। तो इतना ज़्यादा यहाँ पे टाइम क्यों लगा और इवन जो यहाँ पे बजट भी ओवरशूट हुआ है। अब यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि आने वाले कुछ जो सबमरीन्स है अंडर Project 75 वो तो लेट होंगे ही, और उसके बाद जो अपग्रेडेशन हम करने वाले हैं Project 75I के अंतर्गत वो भी उतने ही ज़्यादा लेट होने वाले हैं। अब यहाँ पे जो प्रीवियस रिपोर्ट दी गई थी INS Khanderi के बारे में, तो उसमें लिखा गया था कि इसमें 35 डिफेक्ट्स जो है यहाँ पे पाए गए थे। अब उसमें से कितने यहाँ पे सॉल्व हुए हैं, कितने नहीं हुए हैं, उसके बारे में अभी भी कोई डिटेल बाहर नहीं आई है। अगर हम बात करते हैं 29 ऐसे डिफेक्ट्स थे जो यहाँ पे मानसून के पीरियड में टेस्ट नहीं किए जा सकते थे, क्योंकि उस टाइम पे जो है हमें पीसफुल सी की कंडीशन की जरूरत थी, तो जिसे बेसिकली सी स्टेट 1 कहा जाता है, तो वैसी कंडीशन नहीं थी, इसी वजह से जो है और ज़्यादा डिले हो गया। अगर एक और बात करेंगे कि ये जो INS Khanderi है उसमें जो प्राइमरी वेपन का इस्तेमाल करना चाहिए था टोरपेडो का, वो इतना ज़्यादा जो है एडवांस नहीं है। मतलब हमने जब ये पूरा प्लान साइन किया था तब की टेक्नोलॉजी इस वक्त काफ़ी आउटडेटेड ऑलरेडी हो चुकी है, और जो हमने टॉर्पेडोस इस वक्त इस्तेमाल कर रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा प्रिमिटिव है। हमने एक डील की थी लेकिन वो एक्चुअली बेसिकली कैंसिल हो गई, क्योंकि वो इटालियन फर्म WASS के अंदर आती थी, जो कि बेसिकली एक कंपनी ग्रुप है of Agusta Westland. Agusta Westland आप जानते हैं, उनके साथ पूरी कंट्रोवर्सी हुई थी जब हमने यहाँ पे VVIP helicopters का जो डील किया था, तो इसी वजह से ये जो 98 टॉर्पेडोस हम खरीदने का प्लान बना रहे थे वो कैंसिल हो गया है। अब यहाँ पे मीनवाइल यहाँ पे हमने एक और कंपनी के साथ बात करना शुरू किया है, एटलस इलेक्ट्रॉनिक के साथ, जिसके अंतर्गत हम यहाँ पे 64 टॉर्पेडोस को खरीदने को बेसिकली जो एग्जिस्टिंग है उन्हें यहाँ पे और रीडिफाइन करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अगर हम बात करते हैं भाई 2022 या 23 तक, तब हमारे पास 6 स्कॉर्पियन यहाँ पे सबमरीन क्लास होने वाली है, जो कि रिप्लेस करेंगे यहाँ पे शिशुमर क्लास को। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे जितनी टॉर्पेडोस हम यहाँ पे रीडिफाइन कर रहे हैं नई कंपनी के साथ भी, तो हर स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन के पास काफी कम टॉर्पीडोज यहाँ पे एग्जिस्ट करेंगी। तो अभी भी हमारे पास इन्वेंट्री में इतने ज्यादा टॉर्पीडोज एग्जिस्ट नहीं करते हैं। अब यहाँ पे हम बात करेंगे Project 75 इंडिया यानी कि आई क्लास सबमरीन के बारे में। तो ये जो पर्टिकुलर प्रोजेक्ट है ये Project 75 को यहाँ पे सक्सीड करेगा आने वाले सालों में। तो इसकी डील भी यहाँ पे साइन हुई है। इसके अंदर सबसे बेटर कैपेबिलिटी ये है कि स्टेल्थ तो इस सबमरीन में बढ़ेगा ही, लेकिन उसी के साथ साथ AIP technology को इंट्रोड्यूस किया जाएगा। अभी की INS Khanderi में टेक्नोलॉजी नहीं एग्जिस्ट करती है। ये जो AIP है इसका फुल फॉर्म होता है एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन।
तो इसे ये बेसिकली जो है life of a submarine under water improve करेगा। अब यहाँ पे आप जानते हैं कि जो यहाँ पे कन्वेंशनल यहाँ पे मशीन्स होती हैं जिसके डीजल वाली, तो कहीं ना कहीं आपको बार बार ऊपर आना पड़ता है ताकि आप जो है अपनी बैटरीज को चार्ज कर सके, फिर आप वापस नीचे आते हैं। अगर यहाँ पे आप ऊपर आते हैं तो ऑब्वियसली बात है आपको काफ़ी आसानी से लोकेट किया जाता है एनिमी के द्वारा। तो इसी वजह से इन सब चीज़ों को अवॉइड करने के लिए ये टेक्नोलॉजी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और वर्ल्ड में बहुत सारी कंट्रीज है जो इस टेक्नोलॉजी को डेवलप करना चाहती है। और ये टेक्नोलॉजी AIP important इसलिए हो जाती है क्योंकि इसे रेट्रोफिट भी किया जा सकता है। रेट्रोफिट का मतलब ये है कि अगर मान लीजिए आपके पास कोई बाइक है उसमें ABS system नहीं है तो आप उसमें ABS system retrofit कर सकते हैं। उसी तरीके से AIP का जो सिस्टम है उसे एग्जिस्टिंग सबमरीन में भी जो है रेट्रोफिट किया जा सकता है। अब Project 75I के लिए जो है इंडियन फर्म्स को हम यहाँ पे टारगेट कर रहे हैं कि कौन कौन यहाँ पे इसे बना सकता है। तो OEMs को हम यहाँ पे बेसिकली उनके साथ बातचीत कर रहे हैं ताकि जो है इसके अंतर्गत हम इस टेक्नोलॉजी को एंटर करवा सके। अब यहाँ पे अगर हम बात करते हैं INS Khanderi एक डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन है क्योंकि डीजल इंजन का इस्तेमाल किया जाता है, उसके लिए जो है यहाँ पे बैटरी चार्ज होती है, फिर सबमरीन नीचे जाता है और कुछ जितना टाइम तक वो रह सकता है यूजुअली तो उसे रिलीज नहीं किया जाता कितने दिन तक सबमरीन नीचे रहता है, क्योंकि ये काफ़ी कंट्रोवर्शियल या और काफ़ी जो है सीक्रेटिव होता है ताकि जो है बाकी कंट्रीज़ को पता ना चले कि सामने वाली कंट्री का जो सबमरीन है कितनी देर तक पानी में रह सकता है। तो ये काफ़ी बेसिकली सेंसिटिव डेटा होता है। उसके अलावा अगर हम बात करते हैं जो AIP technology अगर सबमरीन में आ जाती है तो हम लोग जो है काफ़ी टाइम तक यहाँ पे और अंडर वाटर रह पाएंगे। अब यहाँ पे अगर बेसिक डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन्स की अगर हम बात करते हैं तो इसमें पूरे सिस्टम जो है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो डीजल इंजन है ये वर्क करता है और ये बेसिकली इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करता है और जो भी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है वो यहाँ पे जाके स्टोर हो जाती है बैटरीज में। अब ये जो बैटरीज है ये तब काम आती है जब पूरा सबमरीन जो है वाटर के अंदर होता है। अब जितनी भी फंक्शनिंग है जहाँ पे आपको इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत पड़ेगी वो सारा जो है बैटरी का इस्तेमाल करेगा। अगर आप एक नॉर्मल सबमरीन की बात करेंगे, मान लीजिए वो एक हफ्ता अगर चलता है तो बैटरीज खत्म हो जाती है, तो उसके बाद ये फिर से ऊपर आता है जिसे बेसिकली स्नॉर्कलिंग कहते हैं, तो तब जो है ये डीजल इंजन फिर से वर्क करता है, बैटरीज को चार्ज करता है। लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम ये होती है कि अगर एनिमी आसपास है तो वह आपको आसानी से पकड़ लेगा। तो इसी वजह से AIP की टेक्नोलॉजी जो है काफी इंपॉर्टेंट है। ये सिर्फ हम उन सबमरीन्स की बात कर रहे हैं जो यहाँ पे नॉन न्यूक्लियर है, क्योंकि न्यूक्लियर वाले तो एनीवेज यहाँ पे पानी के अंदर काफी देर तक रह सकते हैं, गिवन ह्यूमन वहां पे रह पाएगा नहीं, वो सबसे बड़ा प्रॉब्लम रहता है उसमें। अब इसी वजह से यहाँ पे आप देख सकते हैं कि काफी सारी टेक्नोलॉजीज AIP के अंदर होती हैं। चार यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक होता है क्लोज साइकिल डीजल इंजन, एक होता है close cycle steam turbines, Stirling cycle engine और फ्यूल सेल। इसमें से एक एग्जांपल मैंने लिया हुआ है यहाँ पे क्लोज साइकिल स्टीम टर्बाइंस का, जिसमें जो है यहाँ पे आप मान लीजिए पानी के अंदर है आपकी सबमरीन, आपके बैटरीज में इतना पावर नहीं है, तो आपको विद इन सबमरीन जो है एक फ्यूल सोर्स की जरूरत पड़ेगी, एक एनर्जी सोर्स की। तो उसमें जो है यहाँ पे एथेनॉल और ऑक्सीजन को इस्तेमाल किया जाता है ताकि जो है ये टर्बाइन को घुमा सके और एनर्जी इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पे प्रोड्यूस की जा सके। तो उसी का इस्तेमाल फिर से बैटरी में स्टोर किया जाएगा और हर चीज़ के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। तो इसे बेसिकली मीस्मा टेक्नोलॉजी कहा जाता है जो फ्रेंच ने यहाँ पे डेवलप की है। तो ये एक एग्जाम्पल है, इसके अलावा भी बहुत सारे फ्यूल सेल्स का इस्तेमाल किया जाता है।
अब यहाँ पे आप देख सकते हैं अक्रॉस the world कौन कौन सी कंट्रीज कौन कौन सी टेक्नोलॉजी यूज करता है। जैसे कि एज ऑफ 2016 का ये डेटा है जो रिलीज किया गया था। यहाँ पे आप देख सकते हैं जर्मनी फ्यूल सेल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करता है, जापान स्टर्लिंग। तो यहाँ पे अगर आप गूगल सर्च करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि AIP systems में कौन कौन से अलग अलग सिस्टम्स होते हैं और कौन सा प्रोमिनेंट होता है, और सब हर सिस्टम में कोई ना कोई पॉजिटिव्स है और कोई ना कोई नेगेटिव्स है। तो आज के लिए इतना ही है। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया, आपको समझ में आया होगा Project 75 और 75 ये क्या है, ब्लू वाटर नेवी का मतलब क्या होता है और जो AIP technology है वो क्यों जो है काफी इंपॉर्टेंट है। तो आज के लिए इतना ही है। Thank you and have a nice day. जय हिंद।